तो अगर हम देखेंगे हमारे पास में एक function है वो function का given है function fx is equal to log of x into cos of x तो अब सबसे पहले important बात हमें पता है domain पुछा गया है तो log के अंदर का expression कब define होता है log के अंदर का अगर log x लिखा हुआ है तो यह हमारे पास तभी define होता है जब अंदर का expression क्या हो greater than 0 हो तो it means हमारे पास में log x कब define होगा क्योंकि दोनों function को इडिफाइन होना पड़ेगा अगर हमारा function define है पहला function हमारा define है, only and only when x is greater than 0. अब दूसरा है हमारे पास में cos x, तो हमें पता है cos x x की सभी real values के लिए define होता है, तो अगर x belongs to all real values, ठीक है? तो अगर हम देखेंगे, दोनों function को define होने के लिए, अगर cos x को मैं number line पर ट्रॉख करूँ, cos x के domain को, तो यह तो कहा है, पूरी number line पर जितनी भी values है, सब को represent करता है, लेकिन जो log x है, यह मेरे पास में 0 होगा, इसके आगे की values को ही represent कर रहा है, बस इसका meaning क्या हुआ, कि यह सिर्फ positive values जो हैं हमारे पास में real positive numbers हैं, उनी को define कर रहे हैं, तो जो हमारे पास में domain आएगा, वो domain क्या देगा, कि x belongs to all positive real numbers, या फिर x greater than 0 भी बोल सकते हैं, so this is the answer for this question, अगर हम देखेंगे तो जितने भी हमारे options हैं, वो सारे wrong हैं यहापर, क्योंकि सब में क्या है, minus वाला पार्ट आ रहे हैं, जबकि log x हमारा defining यहाँगा, गर x हमारा negative यहाँगा, option these, none of these.